हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Shiv coaching classes YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, क्लास ट्वेल्थ chemistry की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम चर्चा करने वाले दोस्तों, जैसा आप देख रहे होंगे, इकाई सेल के घनत्व की गणना। इकाई सेल के घनत्व की गणना आपको आज देखनी है दोस्तों। इससे संबंधित दो क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, हो सकेगा तीन भी क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, पहले इसका सूत्र याद कर लें दोस्तों। इसमें ज्यादा कुछ समझना नहीं है आपको। ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछा जाता है निम्न में से कौन सा इकाई सेल के घनत्व का सूत्र है दोस्तों। तो आपको सूत्र याद करना पड़ेगा दोस्तों कि घनत्व बराबर होता है दोस्तों जेड गुणे कैपिटल एम बटे A cube into N zero. अब दोस्तों इनका मान जो जो है उनको भी आपको याद करना है कि आखिर के है क्या चीज। जैसे दोस्तों यहाँ ए की बात करें, ए की बात करें तो ए क्या है दोस्तों, इकाई कोशिका, कहने का मतलब इकाई सेल के किनारे की लंबाई है, किनारे की लंबाई, ठीक है दोस्तों। ये क्या है, इकाई कोशिका या इकाई सेल के किनारे की लंबाई है। तो लंबाई समझ में आ गया दोस्तों। अब हम बात करने वाले दोस्तों जेड की। जेड की, जेड है क्या दोस्तों, तो इकाई सेल या इकाई कोशिका में, इकाई कोशिका में परमाणुओं की संख्या दोस्तों, परमाणु कितना उपस्थित है इकाई सेल में, परमाणुओं की, परमाणु की संख्या कितने संख्या दोस्तों, उसे हम किससे दर्शाएँगे, जेड से दर्शाएँगे। तो ए क्या है दोस्तों, किनारा है, और उसमें परमाणु कितने उसे किससे दर्शाएँगे, जेड से दर्शाएँगे। और टोटल परमाणु द्रव्यमान, ठीक है, कैपिटल एम मतलब मोलर द्रव्यमान या परमाणुवीय द्रव्यमान, टोटल कितना दोस्तों मोलर द्रव्यमान कहलाएगा, कैपिटल एम कहलाएगा, या दोस्तों इसी को बोलते हैं परमाणुवीय द्रव्यमान, परमाणवीय द्रव्यमान, ठीक है। ये सब चीज आप लिख लीजिए। यदि दोस्तों यहाँ एन जीरो की बात करें तो एन जीरो है दोस्तों एवोगैड्रो संख्या, एवोगैड्रो संख्या, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रकार से दोस्तों आप लोगों को इन सारी चीजों का मान याद करना है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों जेड क्या है, इकाई कोशिका में परमाणु है, कैपिटल एम क्या है, मोलर द्रव्यमान, परमाणुवीय द्रव्यमान। और दोस्तों यहाँ पर ए क्यूब क्या है, ए मतलब ए क्या है, किनारे की लंबाई है, और एन क्या है, एवोगैड्रो संख्या। यदि स्मॉल एम दोस्तों कई सारे परमाणु है, यदि स्मॉल एम की बात करें तो एक परमाणु का द्रव्यमान, इसको भी आप याद कर सकते हैं, एक परमाणु का द्रव्यमान। यदि कोई आपसे पूछ दे दोस्तों कि इकाई सेल के घनत्व की फार्मूला लिखिए तो आपको इतना बता देना है, जहाँ बता देना है कि ए क्या है किनारा, जेड क्या है परमाणु का द्रव्यमान है दोस्तों, सॉरी परमाणु की संख्या है, कैपिटल एम है परमाणु का टोटल द्रव्यमान है, और एन क्या है एवोगैड्रो संख्या है। अब दोस्तों एवोगैड्रो का मान भी आपको याद कर लेना है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछा जा सकता है six point zero two into ten to the power twenty three, ठीक है। ये मैंने लिख दिया दोस्तों, कहने का मतलब छह दशमलव जीरो दो गुणे दस की घाते तेईस, ये एवोगैड्रो संख्या का मान है दोस्तों, इसको भी दे, या, याद कर लेना है आपको। तो घनत्व का सूत्र आपको याद करना है, ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछा जाएगा और कई वर्षों पूछा गया दोस्तों, कई साल आया ये क्वेश्चन। ऑब्जेक्टिव टाइप में निम्न में से कौन सा घनत्व का फार्मूला है और सीधे चार ऑप्शन दिया रहता है, तो जो सही रहेगा दोस्तों उसमें आपको टिक लगा देना है, ठीक है दोस्तों। ये आपकी समान जानकारी के लिए है, क्योंकि अभी हम क्वेश्चन देखने वाले हैं दोस्तों, जिससे आपको समझ में आएगा। चलिए दोस्तों अब क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दोस्तों हम बोलेंगे, आपको लिखना तो लिख सकते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों 50 परमाणु द्रव्यमान वाला, 50 परमाणु द्रव्यमान वाला। दोस्तों अब परमाणु द्रव्यमान यहाँ पता हो गया। परमाणु द्रव्यमान का मतलब क्या है दोस्तों, यहाँ पर आपको क्या मिल गया, कैपिटल एम, ठीक है। 50 परमाणु द्रव्यमान वाला काय केंद्रित घनी, काय केंद्रित बॉडी सेंटर्ड सेल, मैं ज्यादा नहीं लिख रहा लिख रहा हूं दोस्तों, काय केंद्रित घनी संरचना रखता है। क्या रखता है, संरचना रखता है, संरचना रखता है। अब दोस्तों काय केंद्रित घनी में परमाणुओं की संख्या दो होती है। मैंने बताया दोस्तों, आप लोग पिछले वीडियो में जाकर देख लें कि बीसीसी में परमाणुओं की संख्या कितनी होती है, दो। तो परमाणुओं की संख्या कहने का मतलब दोस्तों आपके पास जेड इकाई कोशिका में परमाणुओं की संख्या दो हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर हम हल भी करते चलते हैं, ठीक है। क्या क्या दिया है दोस्तों, तो यहाँ पर दिया है, दिया है दोस्तों कैपिटल एम, कैपिटल एम बराबर आपके पास कितना हो गया दोस्तों, यानी परमाणुवीय द्रव्यमान दो और जेड बराबर कितना हो जाएगा दो, कैपिटल एम पचास और जेड बराबर दो। जेड बराबर दो क्यों दोस्तों, क्योंकि बीसीसी में परमाणुओं की संख्या दो होती है, पिछले वाले वीडियो में आप देख लें। और हाँ दोस्तों, यदि आप नए हैं तो चैनल में सब, चैनल में क्या करें, आप प्लेलिस्ट में जाकर क्रम से देखें दोस्तों वीडियो, जिससे आपको समझ में आएगा। तो जेड की वैल्यू हो गई, एम की वैल्यू हो गई। अब आगे क्या कहता है दोस्तों, क्वेश्चन क्या कहता है कि एक किनारे की लंबाई, एक किनारे की, एक किनारे की लंबाई कितनी है दोस्तों, किनारे की लंबाई 280 पीपीएम, ठीक है दोस्तों। किनारे की लंबाई ए का मतलब 280 पीपीएम। अब दोस्तों यदि इसको सेंटीमीटर में बदलेंगे तो 10 के घाते 10 का भाग देंगे दोस्तों तो कितना हो जाएगा जानते हैं, दो दशमलव आठ जीरो यदि करेंगे और 10 के घाते माइनस आठ हो जाएगा। ऐसा क्यों दोस्तों, क्योंकि हम यहाँ भी दशमलव लगा दिए तो दो यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, बचेगा आठ, ठीक है ना। जब दस, सौ का भाग देंगे तो यहाँ दशमलव लग जाएगा, मतलब यहाँ पे लगेगा, और जब बचेंगे आठ दोस्तों तो ऊपर जाएगा तो इनवर्स में माइनस में लग जाएगा। तो ये हो गया दो, दोस्तों ए का मान। अब दोस्तों आपके पास क्या नहीं है, एवोगैड्रो संख्या। तो अब एवोगैड्रो संख्या का मान कितना होता है दोस्तों, एन की वैल्यू कितनी होती है? एन की वैल्यू होती है दोस्तों six point zero two into ten to the power twenty three. ये हो गया दोस्तों। आपको ज्ञात क्या करना है दोस्तों? तो तत्व के घनत्व की गणना करनी है आपको, यहाँ पर घनत्व ज्ञात करना है। तो क्वेश्चन क्या था दोस्तों? 50 परमाणु द्रव्यमान वाले एक तत्व काय केंद्रित घन यानी बॉडी सेंटर्ड सेल की संरचना रखता है, एक किनारे की लंबाई 280 ppm है, तो घनत्व की गणना कीजिए। तो मैं नीचे हल भी कर रहा हूँ साथ में दोस्तों, तो आपको देखते चलना है। अब देखिए दोस्तों, घनत्व का सूत्र क्या था? तो मैंने बताया था घनत्व बराबर क्या होता है दोस्तों, तो घनत्व बराबर होता है दोस्तों क्या, जेड इंटू एम बटे कितना होता है दोस्तों, A cube into N zero. अब वैल्यू रखें दोस्तों, जेड का मान कितना था दोस्तों, जेड का मतलब होता है परमाणुओं की संख्या दो थी, मास कितना था दोस्तों टोटल 50 था, ए का मान कितना था दोस्तों अभी मैंने देखा two point eight zero into ten to the power कितना माइनस एट, इसका क्यूब करेंगे क्योंकि ये क्यूब है, और एवोगैड्रो का मान होता है दोस्तों six point zero two into ten to the power twenty three. ठीक है दोस्तों, इस प्रकार अब पचास दूना कितना हो जाएगा दोस्तों, तो सौ हो जाएगा, पचास दूना सौ हो जाएगा। अब इसका दोस्तों आप हल करेंगे, इसका क्यूब करेंगे दोस्तों, तो अट्ठाईस का वर्ग कितना होता है, अट्ठाईस का वर्ग लगभग दोस्तों दो सौ, मतलब लगभग तीन सौ के आसपास होगा दोस्तों। यदि तीन बार करेंगे, दो दूनी चार दूनी आठ, ठीक है, तीन बार आप करेंगे तो इसको आप करेंगे तो टोटल इसकी वैल्यू आएगी दोस्तों, जानते हैं कितनी आएगी, ट्वेंटी वन पॉइंट, आप कर सकते हैं दोस्तों इसको तीन बार, लगभग बताता हूं दोस्तों, nine five nine five into ten to the power, ठीक है, आठ त्रिक चौबीस हो जाएगा दोस्तों, लगभग कितना हो जाएगा माइनस चौबीस। और दोस्तों ये कितना है आपके पास six point zero two into ten to the power twenty three. अब दोस्तों इसको हल करना है तो आप खुद देखिए, सौ है तो सौ रहने दीजिए दोस्तों, नीचे यदि मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों तो मल्टीप्लाई करने पर इसको आप मल्टीप्लाई कर लीजिए दोस्तों। अभी यदि बात करें तो twenty one point nine five into कितना zero six point zero two दोस्तों, यहाँ माइनस चौबीस है, तेईस तो एक जीरो घट जाएगा, मतलब तेईस जीरो, यहाँ पर ध्यान देना है आपको दोस्तों, तो यहाँ माइनस तेईस है और सॉरी माइनस चौबीस है, माइनस और प्लस तेईस है, दो एक दूसरे को जोड़ेंगे तो ये ऋण है ये धन है तो घट जाएगा, तो एक दस के पावर माइनस वन हो जाएगा। अब दोस्तों इसको आप हल करेंगे तो दस ऊपर चला जाएगा तो ये एक हजार बन जाएगा दोस्तों, और ये twenty one point nine five into six point two zero two ये हो गया दोस्तों। अब दोस्तों इसको टोटल आप यदि गुणा करके भाग देंगे तो इक्वल आएगा दोस्तों सेवन पॉइंट सिक्स, ठीक है, seven point six into सिक्स ज़ीरो ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है दोस्तों, मैंने ज्ञात किया दोस्तों, इसको कैलकुलेशन करके आप मोबाइल से कैलकुलेशन कर सकते हैं या अपने अपने हैंड वर्क से काम कर सकते हैं दोस्तों। इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, लगभग कितना हो जाएगा दोस्तों, देखिए 20 छक्के 120, 120 हो जाएगा, मतलब 130 के समवेयर हो जाएगा दोस्तों। और 130 का भाग देंगे 7 से जाएगा दोस्तों, क्योंकि 7 से करेंगे 700 हो जाएगा। इस प्रकार दोस्तों आप लगभग कैलकुलेशन कर सकते हैं और गुणा भाग तो करना दोस्तों आपसे आना चाहिए। ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन था दोस्तों घनत्व ज्ञात करने का। ठीक है, अब दोस्तों ये थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए दोस्तों आप घनत्व ज्ञात करना समझ गए होंगे। अगले वीडियो में दोस्तों दो से तीन क्वेश्चन लाऊंगा जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन रहेगा। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को आप अच्छे से देखिए दोस्तों, और यहाँ पर फार्मूला अच्छे से याद कर लें, क्योंकि फार्मूला ही सबसे बड़ी चीज है दोस्तों। ऑब्जेक्टिव टाइप में फार्मूला ही पूछा जाता है। तो ये रहा दोस्तों घनत्व का formula, Z into M upon A cube into Avogadro संख्या, मतलब एन जीरो। दोस्तों यदि वीडियो आपको समझ में ना आए दोस्तों तो कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों कि कैसा लगा। समझ में ना आए तो पुनः क्वेश्चन को दोबारा मैं बता सकता हूं दोस्तों। अब अगले क्वेश्चन में इसको मैं विधिवत समझाऊंगा, क्योंकि थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन में पूरा विधिवत, क्योंकि आपसे यदि फार्मूला याद हो जाएगा दोस्तों अगला क्वेश्चन आसानी से समझ में आएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए प्लीज। मैं आपसे यही बार बार कहता हूं कि अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए दोस्तों, और लाइक करना ना भूलें, और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।